बारा लाईने ध्याज सुनिएगा जिंदगी मिली है एक बार तुझे करना है उससे प्यार मौका ये एक नहीं मौके मिलेंगे सौ बार कर तू मेहनत पूरी लगन से फल की अभी परवा ना कर होगा वला उसमें छिपा मा बाप की दुआ पर यकीन कर उरान भर उरने को तू ध्यान न दे पर कट जाने पर अच्छा करोगे अच्छा मिलेगा दुनिया की तू परवा ना कर तो एक बार इसको पूरी तरीके से उनके समझने की भी कोशिस करिएगा इसमें बहुत ही experience, अनुवब, जुरुबा जिन्दगी मिली है एक बार तुझे करना उससे प्यार ये जो जिन्दगी मिली है वो एक बार ही मिली है तुम्हे इससे प्यार करना है दूसरी जिन्दगी मिलेगी भी तो पहली जिन्दगी का तुम्हे अनुवब याद नहीं रहेगा ये दुबारा मिलना नहीं है जिंदगी मिली है एक बार तुझे करना है उससे प्यार मौके ये एक नहीं मौके मिलेंगे सौ बार तुम्हें अभी इस उमर में ये सबसे बड़ा हैडल लगता है सबसे बड़ा चैलेंज लगता है बहुत बहुत important लाई है और वो जो importance वो जो आप अनवव करेंगे आगे के जीवन में आगे जो कुछ आपको मिलने वाला है वो सब इस लड़ाई के जीत और हार पे भी निरगर नहीं करता है और ये जिन्दगी माया जा ले भाई इसमें सिर्थ खुश रहना ही ultimate solution है नहीं तो खेती के फसल के लिए परिशान है, कोई टीचर अपने कलास के सेडियूल के लिए परिशान है, कोई दुकांदार अपने माल बीचने के लिए परिशान है, कोई टिकट काउंटर पे बैठने वाला आफिस आने वाला इंसान, पने आफिस के टाइमिंग के लिए परिशान है, तो जीवन में सुख और दुख सब के लाइक में हैं। पता है कुछ मिल जाने से या कुछ शूट जाने से च्छनिक दुख होता है बाद में आदत पर जाता है। बात में आदत पर जाता है, सही बात बताता हूं, बात में आदत पर जाता है। जिन्दगी मिली है एक बार तुझे करना है उससे प्यार, मौका ये डेक नहीं मौके मिलेंगे सो बार, कर तुम मेहनत पूरी लगन से फल की अभी परवा ना कर, मेहनत करो, फल की परवा करो कि उससे फल नहीं मिलेगा, तुम्हें पता है रिजल्ट किस चीज़ से मिलने वाल नहीं तो 70% जंता तो करी नहीं रही है, 20 लाग फॉर्म भरने में से 4 लाग ही कॉम्पेटीटर होते हैं, तो आप रेगुलर क्लास कर रहे हो, रेगुलर पढ़ाई कर रहे हो, रेगुलर मेहनत कर रहे हो, तो इन सब चीज़ों से बहुत फर्थ परता है, अब लग्की हैं क आपको इन सब चीज़ों का सामना करना पर रहा है, और जो जीत का सफ़र है, बिना इन सब चीज़ों से नहीं मिलता, डर लगना, रिवीजन की चिंता होना, प्रेसान होना, ये तो पार्ट ओफ प्रेपरेशन है, ये हो रहा है, तो इसको जाके 10 लोगों के बताने से कुछ नहीं होगा, यूटूब पर जाके कमिट करने से नहीं होगा कि मुझे डर लग रहा है, मुझे डर लग रहा है तो पार्ट अफ प्रेपरेशन लगना चाहिए, और डर Лगेगा, इसका मतला है कि आप डर लगने का कोई लोजिक नहीं है, अगर उसको लग भी रहा है तो उस उसमें छिपा, माबाप की दुआ पर यकीन कर, उरान भर उरने को तू, ध्यान न दे पर कट जाने पर, अच्छा करोगे अच्छा मिलेगा, दुनिया की तू परवाना कर, एक बच्चे ने वेजाता जिनका नाम है, साइमा राइटर, साइमा राइटर, यह मैंने नहीं लिख है, साइमा नाम है उसका, थैंक्यू सो मच,